हेलो दोस्तों, kitchen king special dish में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज की रेसिपी मैं आपके साथ Potato spring roll की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। एकदम market style crispy potato spring roll बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं पाँच आलू और इन आलूओं को मैंने अच्छे से धो करके साफ़ कर लिया है और इसे हमें छीलना नहीं है, हमें इसे ऐसे ही इस्तेमाल करना है। तो चलिए अब इसे हम साइड में रख देते हैं और इसके लिए हम बैटर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक बर्तन ले लिया है और अब इसमें हम डालेंगे दो चम्मच मैदा और दो चम्मच चावल का आटा और साथ ही इसमें डालेंगे दो चम्मच कॉर्न फ्लावर। इन तीनों चीज़ों को हमें बराबर मात्रा में लेना है और अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें एक छोटी चम्मच काला नमक डालेंगे, एक छोटी चम्मच सादा नमक डालेंगे और एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। इसी के साथ इसमें हम एक छोटी चम्मच कुटी हुई काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और आधी छोटी चम्मच नींबू का रस डालेंगे। नींबू का रस डालने से इसमें बहुत ही अच्छा चटपटा बनाएगा। और अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका एक घोल तैयार करेंगे। और इसे हमें बहुत ज़्यादा पतला या फिर बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना है। तो इस तरीके से हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसका एक बैटर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसका बैटर लगाने के लिए बिल्कुल ठंडा पानी का इस्तेमाल किया है फ्रिज का, जिससे कि हमारे जो स्प्रिंग रोल है वो एकदम क्रिस्पी बनेंगी। तो ये देखिए इस तरीके से हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका इस तरीके से बैटर तैयार कर लेना है। और ये देखिए इस तरीके का ये बैटर होना चाहिए। देखिए तो ये हमारा बैटर बन करके तैयार है। तो अब इसे हम साइड में रख देते हैं और अब हम आलूओं को काट लेंगे। तो इसे काटने के लिए मैंने यहाँ पर ऑनलाइन ये स्प्राइट Potato cutter लिया है। ये बहुत ही आसानी से आपको मिल जाएगी। इसे मैंने ऑनलाइन मंगाया है। तो ये देखिए इस तरीके की इसमें चार स्टील की सीख होती है, ये देखिए इस तरीके की। और फिर इसके साथ ये दो चीज़ें और मिली है। तो मैं भी इसे पहली बार ही यूज़ कर रही हूँ, तो मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, आप भी देखते जाइए। और ये देखिए मैंने इन्हें अच्छे से धो करके साफ़ कर लिया है। तो चलिए अब हम आलूओं को काट करके देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम ये इस तरीके से इसे फंसाएंगे, ये देखिए, और फिर हम इसके अंदर आलू को इस तरीके से फंसाएंगे, ये देखिए, और फिर इसे हम इस तरीके से लगाएंगे। ये आलू को इधर उधर नहीं जाने देगा, ये आलू को रोक कर रखेगा। तो इस तरीके से हमें इसे लगाना है, ये देखिए, और फिर इसे हमें इस तरीके से घुमाते जाना है। तो ये आप रिंग देख रहे हैं नीचे में येलो कलर का, वो आलू के पूरे अंदर तक जाएगा, उसके बाद ही आलू कटेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमें इसे चलाते रहना है, गोल गोल घुमाते रहना है, तो फिर आलू बहुत ही अच्छे से कट जाएगी। ये देखिए तो स्टार्ट में मुझे लगा था कि ये जो है वो अच्छे से नहीं बन पा रहा है, लेकिन जैसे जैसे इसे मैंने ट्राई किया ये बहुत ही अच्छे से कट गया। ये देखिए तो बस इस तरीके से हमें इसे घुमाते जाना है और आलू बहुत ही अच्छे से कट जाएंगे। ये देखिए कितने अच्छे से आलू कट रहे हैं। और इस तरीके से काटने के बाद अब इसे हम निकाल करके देखते हैं। और ये देखिए आलू कितने अच्छे से कट करके तैयार हुए हैं और बहुत ही अच्छे से इसकी स्प्रिंग बन करके तैयार हुई है। ये देखिए तो इस तरीके से हम सारे ही आलूओं को काट लेंगे। तो कितने सुंदर से ये कटे हैं और एक ही बराबर में ये कट करके तैयार हुए हैं। तो अब इसे हम निकाल करके इसे ठंडा पानी में डाल देंगे, जिससे कि आलू काली नहीं पड़ेगी। और इसी तरीके से हम बाकी के भी आलू को काट लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमें इसे सेट करना है। ये देखिए जो प्लेट साइड है उसे नीचे रखना है और फिर इसमें हम आलू को इस तरीके से बीचों बीच लगा देंगे। देखिए और फिर इसे हम इस तरीके से रखेंगे और फिर आलू को इसके ऊपर में अच्छे से सेट कर लेंगे और फिर इसे हम इस तरीके से घुमाते जाएंगे। ये देखिए और इस तरीके से हम सारे ही आलूओं को काट लेंगे। और ये देखिए ये आलू भी अच्छे से कट गई है। ये देखिए तो सारे ही आलूओं को हम इसी तरीके से काट करके तैयार कर लेंगे और इसे पानी में हम डालते जाएंगे। तो चलिए अब हम सभी आलूओं को इसी तरीके से काट करके तैयार कर लेते हैं। और ये देखिए मैंने इसे काट लिया है और फिर मैंने इसे पानी से निकाल करके इस तरीके से इसे सेट कर लिया है। और यहाँ पर हमारा बैटर जो बना कर रखे हैं ये भी अच्छे से सेट हो गया है। ये देखिए तो इसे हम अच्छे से मिला लेते हैं एक बार। और इस बैटर में आप तंदूरी कलर या फिर फूड कलर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने इसमें फूड कलर का इस्तेमाल नहीं किया है। और अब हम इसमें इस तरीके से इस बैटर को डालेंगे। और बैटर को हमें बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, बस इसी तरीके से हमें रखना है। बस इसमें हल्का हल्का सा ये कोट हो जाए, जिससे कि ये जो स्प्रिंग रोल है वो बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। और ये देखिए मैंने इस तरीके से ये बैटर इसमें लगा लिया है। तो चलिए अब इसे हम फ्राई कर लेते हैं। तो इसे फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पर तेल को गर्म होने के लिए रख दिया है। और जैसे ही तेल अच्छे से गर्म हो जाएगी इसमें हम एक एक करके इन्हें डालेंगे और इन्हें अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। और इसके ऊपर में हम तेल को इस तरीके से डालेंगे जिससे कि ये ऊपर से भी अच्छे से क्रिस्पी हो जाएंगे।
और इसे हमें एकदम हाई फ्लेम पर ही फ्राई करना है। तो इस तरीके से मैंने इसे अच्छे से फ्राई कर लिया है और आप देख सकते हैं कि ये बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी हो गई है और साथ ही इसमें बहुत ही प्यारा कलर आ गया है। तो इसमें हमें कलर डालने की भी ज़रूरत नहीं है, बहुत ही अच्छे से ये कलर आ जाता है इसमें और बहुत ही क्रिस्पी ये बन करके तैयार होती है। तो ये देखिए, ये बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। तो चलिए अब इन्हें हम निकाल लेते हैं। ये देखिए कितने अच्छे से ये बन करके तैयार हुई है। तो सारे ही Potato spring roll को हम निकाल करके एक बर्तन में रख देंगे। आप चाहो तो इसे किसी टिश्यू पेपर पे भी रख सकते हैं। और ये देखिए बहुत ही बढ़िया ये Potato spring roll बन करके तैयार हुए हैं। तो इसी तरीके से हम बाकी के भी Potato spring roll को फ्राई करके निकाल लेंगे। तो ये देखिए ये बन करके तैयार है। और ये देखिए सभी को मैंने फ्राई कर लिया है और आप देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छे से ये बन करके तैयार हुई है, एकदम क्रिस्पी बनी है और बहुत ही टेस्टी ये बन करके तैयार हुई है। बच्चों को ये बहुत पसंद आती है। तो इस तरीके से आप घर पर इसे बना करके तैयार कर सकते हैं। तो चलिए अब इसे हम थोड़ा सा डेकोरेट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़े से टमाटो केचप लिए हैं, इसे हम थोड़ा-थोड़ा इसके ऊपर इस तरीके से लगा देंगे। आप अपने पसंद की कोई भी चटनी ले सकते हैं। अगर आपके पास मेयोनीज़ है तो आप उसे भी इसके ऊपर लगा सकते हैं और आप इसके ऊपर चाट मसाला वगैरह भी डाल सकते हैं। तो इस तरीके से आप इसे बना करके तैयार कर सकते हैं। तो ये लीजिए, मैंने इसे इस तरीके से थोड़ा सा केचप लगा करके तैयार कर लिया है। तो इस तरीके से आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और इसी तरीके की और भी नई नई रेसिपी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।